So hey guys, welcome back to Gtech poly और आज के इस वीडियो में बात करने वाले हैं क्यू के बारे में। जैसे कि हमने लास्ट लेक्चर में पूरा Recursion अपना बहुत ही अच्छे से कंप्लीट कर लिया है। I hope आपको सारे पॉइंट Recursion के समझ में आए होंगे। और इससे पहले हमने अपना Stack कंप्लीट किया था। Stack का अपना कुछ कॉन्सेप्ट था last in first out. Same H T हमारा क्यू का भी कुछ लगभग लगभग कॉन्सेप्ट है, लेकिन इसका जो कॉन्सेप्ट है वो फर्स्ट इन फर्स्ट आउट है। तो इसे हम इस पूरे वीडियो लेक्चर में पूरा पूरा कंप्लीट करने वाले हैं। इसे एक एक करके हम पूरा पूरा समझने वाले हैं आज इसी लेक्चर में। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे क्यू की अगर बात करें तो क्यू का जो है हमारा कॉन्सेप्ट है कि क्या होता है, Stack की तरह ही लगभग ये सेम होता है, लेकिन बस इसका कॉन्सेप्ट हमारा फाइल को इंसर्ट और डिलीट करने का थोड़ा अलग है। मतलब एलिमेंट किस तरह से डिलीट होते हैं, किस तरह से इसमें पुश होते हैं, वो थोड़ा सा इसमें कॉन्सेप्ट थोड़ा अलग है, लेकिन लगभग लगभग हमारा Stack से ही मिलता जुलता है। यहाँ पे क्योंकि अगर बात करें तो क्यू एक नॉन प्रिमिटिव तथा लीनियर Data Structure है, जो कि अपने हमने फर्स्ट लेक्चर में इंट्रोडक्शन वाले पार्ट में इतना समझ लिया था। तो क्यू क्या है हमारा, क्यू एक नॉन प्रिमिटिव तथा लीनियर Data Structure है और यह FIFO first in first out मतलब क्या है, फीफो का मतलब क्या है, first in first out. First in first out मतलब पहले आओ और पहले पाओ, मतलब जो सबसे पहले एलिमेंट इंसर्ट किया गया होगा वही सबसे पहले डिलीट होगा अगर हमें रिमूव करना होगा तो। बस इसका कॉन्सेप्ट फीफो का इतना ही है। और हमारा Stack का क्या था, लास्ट इन फर्स्ट आउट, मतलब जो लास्ट में आया वो पहले बाहर होगा। ये हमने वहां पे चेयर का एग्जांपल देखा था कि नंबर ऑफ चेयर यहाँ पे बहुत सारे रखे हुए हैं एक एक ऊपर, और वहाँ पे जो लास्ट में इंसर्ट की जाती है वही सबसे पहले रिमूव होगी। कुछ इस तरह से एलिमेंट भी मेमोरी के अंतर्गत से रिमूव होते हैं हमारे Stack के कॉन्सेप्ट में। और फीफो के कॉन्सेप्ट कुछ इस तरह से होता है, फर्स्ट इन फर्स्ट आउट, मतलब जो पहले आया वही पहले जाएगा। तो क्यू एक नॉन प्रिमिटिव तथा लीनियर Data Structure है और यह FIFO first in first out के सिद्धांत पर के कॉन्सेप्ट पर कार्य करता है। अर्थात वह आइटम जो कि सबसे पहले ऐड किया जाता है वही आइटम सबसे पहले रिमूव भी किया जाएगा। तो यही इसका कॉन्सेप्ट है। और वह आइटम जो कि सबसे अंत में ऐड किया जाता है उसे अंत में रिमूव किया जाता है। ये था बेसिक क्यू के बारे में बेसिक सा कॉन्सेप्ट, बस इसे आपको ध्यान में रखना है। क्यू में दोनों एंड खुले रहते हैं, क्यू में दोनों एंड खुले रहते हैं, जबकि Stack में केवल एक टॉप एंड ही खुला रहता था। मतलब Stack में हमने देखा था कि Stack में टॉप से ही वैल्यू इंसर्ट होती थी, वहीं से ही डिलीट होती थी, मतलब वहीं से ही पुश होती थी और वहीं से वैल्यू पॉप होती थी एक ही एंड से। ठीक है, तो टॉप में ये होता था। लेकिन हमारे क्यू के अंतर्गत क्या हो रहा है, क्यू के अंतर्गत क्या हो रहा है, दोनों एंड्स हमारे खुले होते हैं, लेकिन हमारे टॉप एंड में उसमें Stack में ऐसा कुछ नहीं होता था। अब यहाँ पे क्यू में दो एंड होते हैं, एक फ्रंट एंड होता है और दूसरा क्या होता है, रियर एंड होता है। क्या होता है, एक फ्रंट एंड होता है और दूसरा क्या होता है, रियर एंड होता है। रियर एंड में आइटम को ऐड किया जाता है तथा फ्रंट एंड से आइटम को रिमूव किया जाता है। क्या किया जाता है? रिमूव किया जाता है। तो रियर से क्या होता है? <coughs> सॉरी, आइटम को ऐड किया जाता है और क्या है, फ्रंट से क्या किया जाता है, फ्रंट से हमारे आइटम को रिमूव किया जाता है। सिंपल है। तो यहाँ पे आप लोग समझ सकते हैं ये इसका कुछ बैक है और ये क्या है, फ्रंट। यहाँ से कुछ एलिमेंट को ऐड किया जाएगा ऐसे कुछ, और यहाँ से क्या इसे रिमूव किया जाएगा। एक तरह समझे एन क्यू और डी। ये कुछ इसका बेसिक कॉन्सेप्ट है क्यू का, बस इसे हमें समझना था। तो क्यू की अगर और बात करें तो कुछ ऑपरेशंस हैं। तो क्यू के हमारे ऑपरेशंस की अगर बात करें तो यहाँ पे कुछ ये ऑपरेशंस होते हैं इसके अंतर्गत एन क्यू हो जाता है, डी क्यू हो जाता है, पीक हो जाता है, इज एम्प्टी हो जाता है और इज फुल. यहाँ पर एन क्यू की अगर बात करें तो एन क्यू का मतलब क्या है, जब हम क्यू में किसी आइटम या एलिमेंट को ऐड करते हैं तो उस ऑपरेशन को हम क्या कहते हैं, एन क्यू कहते हैं। क्या कहते हैं, जब हम इसमें क्यू में किसी एलिमेंट को ऐड करते हैं तो ये हमने क्या किया, ऐड किया इसे, तो इसे क्या बोलते हैं, एन क्यू बोलते हैं। और जब हम किसी एलिमेंट को डिलीट करते हैं तो उसे क्या बोलते हैं, डी क्यू बोलते हैं। क्या बोलते हैं, डी क्यू बोलते हैं। इसका कुछ फिगर यहाँ से भी आप लोग समझ सकते हैं। और डी क्यू क्या होता है, जब हम क्यू में से किसी आइटम को डिलीट करते हैं उसे क्या, उस ऑपरेशन को क्या बोलते हैं, डी क्यू बोलते हैं। ठीक है, यही चीज यहाँ पे फिगर में भी आप लोग समझ सकते हैं। कुछ ये एलिमेंट है तो इसे ऐड कर रहे हैं तो एन क्यू हो रहा है, और जब डिलीट कर रहे हैं तो इसे क्या बोलते हैं, डी क्यू बोलते हैं। सिंपल है। फिर यहाँ पे क्या हो रहा है, इसके बाद क्या है, पीक। पीक का मतलब क्या होता है, इस ऑपरेशन का प्रयोग क्यू के फ्रंट एलिमेंट को प्राप्त करने के लिए, फ्रंट में जो एलिमेंट है उसे फाइंड करने के लिए हम पीक का यूज करते हैं, और इसमें एलिमेंट को डिलीट नहीं किया जाता। ठीक है, ये चीज आपको ध्यान में रखना है। और इज एम्प्टी में चेक किया जाता है क्या हमारा क्यू एम्प्टी है, और यहाँ पे चेक किया जाता है इस फुल में कि क्या एम्प्टी हमारा, क्या क्यू हमारा फुल है। तो यही चीज में बताया गया कि इसका प्रयोग यह चेक करने के लिए किया जाता है कि क्यू खाली है या नहीं। जब क्यू खाली होता है तो वह अंडरफ्लो कंडीशन में थ्रो करता है। तो अंडरफ्लो और ये चीज हमने एरे पे भी अपना समझा था जब वहाँ पे एलिमेंट इंसर्ट कर रहे थे या फिर लिंक लिंक लिस्ट में समझे तो, ठीक है, तो वहाँ पे हमने समझा था अंडरफ्लो। तो यहाँ पे इस फुल की अगर बात करें तो इसका प्रयोग हुआ यह चेक करने के लिए किया जाता है कि क्यू पूरी तरह से फुल है या नहीं। जब क्यू पूरी तरह से फुल हो जाता है तो क्या होता है, ओवरफ्लो। ओवरफ्लो मैंने आपको बताया जैसे पानी है, गिलास में पूरा पूरा पानी फुल हो रहा है और एक एक टाइम के बाद पानी गिरने लगता है तो उसे बोलते हैं ओवरफ्लो। अगर कुछ हमें पानी गिराना हो और गिलास में कोई पानी ना हो तो उसे कैसे गिराएंगे, तो वहां पे क्या हो जाएगा, वो अंडर फ्लो की सिचुएशन पे आ जाता है। ठीक है, यहाँ पे ओवरफ्लो होता है, ये जब पानी ज़्यादा हो जाएगा गिलास में तो बाहर फ्लो करने लगेगा तो वो हो जाएगा ओवरफ्लो, और अंडर फ्लो मतलब हम डिलीट करना होगा तो फिर डिलीट ही नहीं होगा, मतलब रिमूव ही नहीं होगा पानी, उसमें गिलास से निकलेगा ही नहीं जब उसमें कोई पानी नहीं होगा तो। इस तरह से भी समझ सकते हैं। तो ये कुछ इसका ऑपरेशन है। अगर आपसे एग्जाम में पूछा जाता है क्यू क्या होता है, उसके ऑपरेशन को समझाओ, तो आप क्यू को समझा देना है इस तरह से कि क्यू क्या होता है, और फिर इसके बाद हमें उसका फिगर बना देना है। फिगर के बाद ये अपने पॉइंट डिनोटेड कर देना पूरे पूरे पॉइंट, फिर बाद में ऑपरेशन को इस तरह से समझा देना है। ठीक है, आपके पांच नंबर पक्के। फिर यहाँ पे क्या आ जाएगा, एप्लीकेशन ऑफ क्यू। अब क्यू का क्या क्या एप्लीकेशन है, इसे भी अगर आपसे क्वेश्चन में पूछा जा सकता है। तो एप्लीकेशन की अगर बात करें तो कॉल सेंटर, कॉल सेंटर फ़ोन सिस्टम में लोगों की कॉल को एक क्रम में होल्ड करके करने के लिए इसका यूज़ किया जाता है। इसका मतलब क्या है कि जब भी आप कॉल सेंटर कॉल सेंटर का नाम सब लोग सुने होंगे, चाहे फिर अमेज़न हो, फिर अदर किसी कंपनी पे कॉल कर रहे हो, जियो, कुछ भी हो सकता है। तो आपका क्या होता है, पहले से वहाँ पे अगर कॉल रहता है तो हमें बिज़ी बताना रह, बताने लगता है कि ये नंबर कहीं और पे पहले से बिज़ी है। तो हम तब तक होल्ड पे रहते हैं जब तक उनसे बात नहीं हो जाती। कंपनी जब किसी दूसरे व्यक्ति से बात करते रहते हैं वो, तब तक हमारे कॉल को रिसीव नहीं किया जाता। तो एक तरह से वहाँ पे क्यू का ही कंडीशन वर्क करता है, ठीक है। यहाँ पे फिर इसके बाद सेकंड वाले एग्जांपल की अगर बात करें तो इसका प्रयोग मीडिया प्लेयर में सॉन्ग को एक ऑर्डर में ऐड तथा रिमूव करने के लिए किया जाता है। तो यहाँ पे समझ सकते हैं दो तरह से कि किस क्या क्या एप्लीकेशन कहाँ कहाँ पे क्यू का यूज़ किया जाता है, ठीक है। आप ऐसे भी समझ सकते हैं कि जब भी आप साइबर कैफे में गए होंगे, साइबर कैफे में जब जाएँगे तो वहाँ पे कुछ प्रिंट की कंडीशन दी जाती है, मतलब कुछ कमांड दे दी जाती है प्रिंट करने के लिए। तो वहाँ पे जो कमांड पहले दी जाती है वही प्रिंट हमारा पहले निकलता है। ऐसा नहीं है कि जो लास्ट में दी जाए वो पहले निकल जाए। जो कमांड पहले दी जाती है वही हमारा प्रिंट पहले पेपर के फॉर्म में निकल के आ जाता है। तो भी क्यू के कॉन्सेप्ट पे ही वर्क करता है, ठीक है। तो क्यू का कॉन्सेप्ट हमें पता चल गया। कौन सा कॉन्सेप्ट है? FIFO, first in first out. यही क्वेश्चन आपके वाइवा में भी पूछे जाते हैं, ठीक है। तो हमारा क्यू आसानी समझ में आ गया हमें। अब इसके कुछ फीचर्स हैं, तो फीचर्स की अगर बात करें, यह फीफो स्ट्रक्चर है। फिर यहाँ सेकंड क्या है, Stack की तरह क्यू भी समान डेटा टाइप्स के एलिमेंट का एक ऑर्डर लिस्ट होता है। और फिर क्या हमारा तीसरा पॉइंट, क्यू में किसी नए एलिमेंट को रिमूव करने के लिए हमें उससे पहले इंसर्ट किए गए सभी एलिमेंट को करना पड़ेगा। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इस इसे नोट कर लेना। इसका मतलब क्या है कि क्यू में किसी नए एलिमेंट को रिमूव करने के लिए अगर कोई नए एलिमेंट को रिमूव करना चाहते हैं क्यू के अंदर से, तो हमें क्या करना होगा, पहले इंसर्ट किए गए सभी एलिमेंट को रिमूव करना होगा। क्या करना होगा, इंसर्ट किए गए सभी एलिमेंट को रिमूव करना होगा। फिर इसमें जो नेक्स्ट पॉइंट है, इसमें पीक फ़ंक्शन का प्रयोग फ़र्स्ट एलिमेंट की वैल्यू को रिटर्न करने के लिए किया जाता है, जैसे कि हमने यहाँ पे देखा था पीक। इसका मतलब क्या है, फर्स्ट वाले एलिमेंट को फाइंड करने के लिए किया जाता था, फ्रंट एलिमेंट को, ठीक है, फ्रंट एलिमेंट को प्राप्त करने के लिए। वही चीज़ है यहाँ पे, पीक फ़ंक्शन का यूज़ किस लिए किया जाता है, फर्स्ट एलिमेंट की वैल्यू को रिटर्न करने के लिए किया जाता है। ये कुछ इसके फीचर्स हैं हमारे क्यू के, ठीक है। ये चीज़ आपको ध्यान में रखना है। अगर यहाँ पे टाइप की अगर बात करें कि क्यू कितने टाइप के होते हैं, तो यहाँ पे टाइप की अगर बात करें तो ये हमारे टाइप्स आ जाते हैं। पहला हो जाता है लीनियर क्यू, दूसरा है सर्कुलर क्यू, और तीसरा हमारा आ जाता है प्रायोरिटी क्यू, और चौथा आ जाता है डी क्यू। यहाँ पे अगर बात करें लीनियर क्यू की, लीनियर क्यू में क्या होता है कि इसमें इसके नाम से पता चल रहा है लीनियर मतलब एक देखिए, लीनियर क्यू में क्या होता है, इसमें इंसर्शन को एक एंड से किया जाता है और दूसरे एंड से डिलीशन किया जाता है। वह एंड जहाँ से इंसर्शन किया जाता है उसे रियर एंड कहते हैं, और दूसरा क्या है, और वह एंड जहाँ से डिलीशन होता है उसे क्या बोलते हैं, फ्रंट एंड बोलते हैं। जैसे कि हमने अभी फिगर में समझा था, यहाँ पे यहाँ पे फिगर पे हमने समझा था, ये फिगर था हमारा, ये चीज, ठीक है। तो यहाँ पे फ्रंट है और ये बैक है।
तो बैक को आप लोग कुछ फॉर्म में समझ सकते हैं जो यहाँ पे हम लोग समझ रहे हैं। इंसर्शन किया जाता है उसे क्या बोलते हैं रियर एंड, और जहाँ से डिलीशन होता है उसे क्या बोलते हैं फ्रंट एंड बोलते हैं, ठीक है। अब सर्कुलर क्यू की अगर बात करें तो इसमें सभी नोड्स को सर्कल के रूप में प्रस्तुत किया जाता है, डिफाइन किया जाता है। इसमें लास्ट एलिमेंट पहले एलिमेंट के साथ जुड़ा रहता है, इसे रिंग बफर भी कहते हैं। सर्कुलर क्यू में क्यू में आइटम को रियर एंड से ऐड किया जाता है तथा आइटम को फ्रंट एंड से रिमूव किया जाता है। तो ऐसे ही कुछ डेफिनेशन के फॉर्म में समझे तो कुछ ऐसे कुछ लीनियर क्यू होता है, सर्कुलर क्यू होता है। अगर आपसे टाइप पूछा जाता है तो कुछ इस तरह से टाइप डिफाइन कर सकते हैं। तीसरा आ जाता है हमारा प्रायोरिटी क्यू और चौथा आ जाता है डी क्यू। तो प्रायोरिटी क्यू में क्या होता है, यह एक विशेष प्रकार का क्यू है और कुछ इस तरह से इसमें कुछ इसका कॉन्सेप्ट है। लेकिन हमारा जो मेन कॉन्सेप्ट है कि क्यू होता क्या है, बस क्यू को हमें समझना है कि किस तरह से काम करता है और रियल में क्यू है क्या। तो हमें इसका कॉन्सेप्ट पता चल गया फर्स्ट इन फर्स्ट आउट, और ये इसका कुछ थ्योरी है, यहाँ से समझ सकते हैं। जैसे डी क्यू हो गया, डी क्यू का पूरा नाम डबल एंडेड क्यू है। डी क्यू एक ऐसा Data Structure है जिसमें हम आइटम्स को फ्रंट तथा रियर दोनों एंड से ऐड भी कर सकते हैं और रिमूव भी कर सकते हैं। तो ये भी इंपॉर्टेंट है हमारा डी क्यू, मतलब दोनों एंड से ऐड और रिमूव किया जा सकता है डी क्यू के हेल्प से। तो इस तरह से आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि क्यू होता क्या है रियल में और ये कितने प्रकार के होते हैं, टाइप्स ऑफ क्यू को डिफाइन करो, तो आप इस तरह से कुछ डिफाइन कर सकते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे क्यू की कुछ शर्तें हैं, मतलब जिन्हें आपको ध्यान में रखना बहुत जरूरी है, क्योंकि कुछ शर्तें हैं कि हमें इन शर्तों को फॉलो करना है क्यू के अंदर जब भैया हम काम करेंगे कुछ। तो यहाँ पे क्या है, फ्रंट जो होगा हमेशा जीरो से लेस होगा, तो क्या होगा यहाँ पे क्यू खाली है। अगर फ्रंट हमारा जीरो से लेस है, मतलब फ्रंट अगर हमारा जीरो से छोटा है तो क्या है हमारा क्यू पूरा पूरा खाली हमें पहले पता चल जाएगा। दूसरा यहाँ पे शर्त क्या है कि अगर rear equal to size of queue, rear की वैल्यू अगर साइज ऑफ क्यू के साइज के बराबर होती है तो क्या हो जाएगा, क्यू पूरा पूरा भरा हुआ है, ठीक है। ये पहचान के कुछ यहाँ पे कॉन्सेप्ट हैं। फ्रंट अगर जीरो रियर से छोटा होता है तो क्या है, क्यू में कम से कम एक आइटम तो होता ही है, कम से कम एक आइटम तो होता ही है अगर फ्रंट रियर से छोटा होता है तो। और चौथे में अगर क्या है, अगर आपको क्यू में कुल आइटम की संख्या जाननी है तो इस वाले फॉर्मूले को कैलकुलेट करना है। क्या करना, अगर क्यू में आपको कुल आइटम की संख्या फाइंड करनी हो, कितने आइटम कितने एलिमेंट हैं, तो आपको इस फॉर्मूले को फॉलो करना होगा। फॉर्मूला क्या है, rear minus front plus one. तो इस तरह से हमारा कुछ क्यू था, हमने बहुत अच्छे समझ लिया कि क्यू क्या है, पूरा इंट्रोडक्शन इसका समझ लिया। आगे हम कुछ इसका एल्गोरिथम पढ़ने वाले हैं, बहुत ही आसानी समझ में आएंगे। और इसके लास्ट लेक्चर अभी तक आप लोगों ने फॉलो नहीं किया तो उन्हें फॉलो जरूर कर लें, क्योंकि सब एक दूसरे से कनेक्टेड हैं। जब हम पहले लेक्चर को देख लेंगे तभी हम लास्ट वाला लेक्चर समझ में आएगा। लास्ट वाले लेक्चर को देखना ना भूलें और आने वाले वीडियो में तो हम लोग मिलते ही रहेंगे। वीडियो को लाइक जरूर करते हैं हमारे मोटिवेशन के लिए और कमेंट भी करते हैं, और कमेंट करके जरूर बताएं कि कैसा लगा आप लोगों को। और डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगी I W T की, तो वहाँ से आप उसे एक्सेस कर सकते हैं। और मिलते हैं बहुत जल्द अपने नेक्स्ट वीडियो में। Thank you so much guys.